नमस्कार प्यारे बच्चों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो आज की Worksheet हमारी इंग्लिश की Worksheet है। Worksheet नंबर है 171। चलिए आज की Worksheet को पढ़ते हैं और करते हैं। Good morning dear students, let us read aloud and enjoy a story. यानी कि पहले उसको अच्छे से पढ़ना है और एंजॉय करना है स्टोरी को जो कि नीचे दी गई हुई। It is about a little girl and her brother who went to buy some books. अब कुछ बुक्स खरीदने गए हैं, एक लड़की है और उसका भाई है। Their grandfather gave them some money and they decided to buy books with the money. कुछ पैसे ग्रैंडफादर ने दिए हैं और उन पैसों से उन्होंने डिसाइड किया कि कुछ बुक्स खरीदते हैं। बोथ ऑफ देम यानी कि दोनों were very happy as they loved to read books. However they were confused about where to go, a big market और ए स्मॉल शॉप। एक बड़ी मार्केट में खरीदने जाएं या एक छोटी दुकान से खरीदें, इस बारे में वो कंफ्यूज थे। They decided to go to a small book shop. It was a small shop but it had many books. Once they were inside the book shop they discussed whether to buy books with a lot of picture और the ones having stories. फिर अंदर जाने के बाद उन्होंने आपस में ये डिस्कस किया कि उनको कौन सी बुक लेनी चाहिए, ऐसी बुक जिसमें बहुत सारी पिक्चर्स हैं या फिर ऐसी बुक्स जिसमें बहुत सारी स्टोरीज हैं। The book shop owner help them in choosing the books. अब जो बुक शॉप ओनर था जिसकी वो दुकान थी, उसने भी उनकी हेल्प की बुक को चूज करने में, छांटने में। Their problem was solved when the owner of the shop showed them a variety of books. Variety of books यानी कि बहुत सारी बुक्स दिखाई about animals, machines and wars. जानवरों से जुड़ी हुई, मशीन्स और वॉर से जुड़ी हुई कुछ बहुत सारी किताबें बुक, बुक शॉप ओनर ने उनको दिखाई। They both picked up some books and sat down to read the books. उन्होंने बुक ली और पढ़ना शुरू किया। Finally they decided to buy one book each. अब दोनों ने एक एक बुक खरीद ली उनमें से। The girl bought a fat book with many stories. Her brother bought a big book with many pictures. Then they ran home to their grandfather, climbed on his bed and read the story books with him. और फिर वो अपने ग्रैंडफादर के पास, दादाजी के पास चले गए, उनके बेड पर बैठ के उनसे कहानियाँ सुनी। Read the story going to buy a book from your text book Marigold. अब आपको यही स्टोरी पढ़नी है अपनी बुक से और कुछ आंसर्स नीचे लिखने हैं, कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं उनके आंसर्स लिखने हैं। पहला क्वेश्चन जैसे क्या है, what did the grandfather give the children. तो ग्रैंडफादर ने उनको क्या दिया था?
पैसे दिए थे खरीदने के लिए, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, ये रहा their grandfather gave them some money, यहाँ तक लिख देंगे answer, their grandfather gave them some money. Second question क्या है, where did the children finally decided to go to buy books. The children, अब फाइनली कहाँ से बुक लेने के लिए उन्होंने डिसाइड किया, ये रहा they decided to go to a small book shop, ये हमारा आंसर हो जाएगा। Finally they decided to go to a small book shop. Third question क्या है, द गर्ल बॉट अ, अब यहाँ पे हमसे पूछा है कि जो लड़की थी उसने कौन सी बुक खरीदी और लड़का था उसने कौन सी बुक खरीदी, तो ये हो गया हमारा answer, the girl bought a fat book with many stories और her brother bought a, her brother bought a big book with many pictures. ये हम यहाँ लिख देंगे पिक्चर्स वाली लाइन, और fat book with many stories वाली लाइन यहाँ लिख देंगे, ये हमारा आंसर हो जाएगा। आगे पढ़ते हैं, children you must have also read many story books. अब यहाँ पे एक फेस बनाया हुआ है, इसको बोलते हैं स्माइली। ये रहा स्माइली। हमारा जो एक्सप्रेशन है, फेस पे एक्सप्रेशन है, हम हैप्पी हैं या सैड हैं, इस तरीके से हम जब बनाते हैं कागज़ पर या किसी पेपर पर या टाइप करके लिख देते हैं तो उसको हम स्माइली बोलते हैं। तो ऐसे ही इसने बोला है, share with us what attracts you the most while choosing a book from your class library. तो जब आप अपनी क्लास लाइब्रेरी से बुक चूज करते हैं तो आप बताइए आप कौन सी बुक को देखकर खुश होते हैं, और उसके साथ साथ आपको एक स्माइली फेस भी बनाना है। जैसे मान लीजिए इलस्ट्रेशंस यानी ड्राइंग्स, अगर आप किसी बुक में ड्राइंग देखकर खुश होते हैं तो आपको खुशी वाला स्माइली यहाँ बनाना है। कवर पेज को देख के आपको कैसा लगता है वैसा ही फेस आपको यहाँ बनाना है स्माइली से। Title of the story, cover page कौन सा पेज है, जो बुक के बिल्कुल शुरुआत का पेज होता है, जो कि कवर पेज होता है, उसका कवर को देख के, बुक के कवर को देख के आपको कैसा लगता है, पहले पेज पे जैसे पिक्चर्स वगैरह छपी होती हैं। टाइटल ऑफ द स्टोरी, कहानी का नाम पढ़कर आपको कैसा लगता है, वो स्माइली आपको यहाँ बनानी है। द टेक्स्ट, शॉर्ट स्टोरी और लॉन्ग स्टोरी, अब जो स्टोरी में जो कहानी लिखी हुई है उसको देखकर आपको कैसा लगा या कैसे अट्रैक्ट होते हैं, आप वैसी स्माइली यहाँ बनाएंगे। इसके साथ साथ पेज नंबर 123 जो कि इंग्लिश वर्कबुक में है वह भी आपको करना है।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कुछ डाउट्स अभी भी बाकी हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।